तो वालो गाइस वेलकम बैक टू आवर चैनल तो गाइस आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं ISL 7 से जुरी कुछ टांसफर अपडेट और रिूमर्स के बारे में लेकिन उससे पहले अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगे तो एक छोटा सा लाइक जरूर कर देना और चैनल पर अगर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में जुरी बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं तो सबसे पहले अगर बात किया जाए के बारे में तो भाई कर लाश्टार सेपसी ने उनका पिछ यहाँ पर केला बलाश्टर सेपसी ने उनका निव हेड़कोच का नाम भी एनौसमेंट कर चुका है तो भाई यहाँ पर आई लिग वीनेर हेड़कोच कीवू भिकूना जो इस सीजन महोनबागन के साथ आई लिग ट्रॉफी जीता है उनको यहाँ पर केला बलाश्टर पारे में बात किया जाए तो भाई यहाँ पर केला बलाश्टर शेपसी ने इंटरेस्ट दिखाया है बिक्रम प्रताप सिंग के उपर तो भाई बिक्रम प्रताप सिंग जो एक 18 बर्षी Indian राइजेंग स्टार है और इनका अगर खेल के बारे में बात किया जाए तो यह रा में और भी बात किया जाए तो भाई गिरिक खोसला जो एक 25 वर्षिय अटाकिंग मिजफिल्डर है उनको भी नेक्स लिजन के लिए साइन करने के लिए उनके उपर इंटरेस्ट दिखाया है इस्ट बैंगोल फुटबल क्लाप उसी के साथ साथ इस्ट बैंगोल ने यहाँ प अगर बात किया जाए North East United FC के बारे में तो भाई North East United FC ने यहाँ पर ओफिशियली कॉनफर्म साइनिंग कर लिया है ट्राव FC के डिफेंडर दिपक देबरानी को तो भाई दिपक देबरानी जो एक 27 वर्षिय इंडियन डिफेंडर है और इस सीजन इन्होंने आई लिक में ट्राव FC के तरफ से खेल रहा था इससे पहले इन्होंने इंडियन अरुस्ट पोईले नरुस्ट और मिनरभा पंजाब FC के तरफ से भी आई लिक में खेला था तो इनको अब नेक्स सीजन के लिए ओफिशियली कॉनफर्म साइनिंग कर लिया है North East United FC इसके लोगा ट्राव FC कही एक और हिलरी कृष्णे नंदन सिंग जो एक 24 वर्षिय अटाकिंग मिध्विल्डर है उनके उपर भी इंडरेस्ट दिखाया है North East United FC और अगले सीजन में शायद कृष्णे नंदन सिंग भी North East United FC में आ सकते हैं तो चलिए आज के लिए इस वीडियो में वाज दितने ही